surgery में कई तरीके हैं। प्रायः इसकी छाती खोल के यानी ओपन surgery की जाती है। हम लोगों ने इसी को रोबोट की मदद से करने की पद्धति आ, सिद्ध की है, जिसमें छोटे-छोटे छेद करके हम पूरे फूड पाइप का वही ऑपरेशन करते हैं, लेकिन छाती को खोलने की जगह वो छोटे-छोटे होल्स से हो जाती है surgery. तो इससे पेशेंट को surgery के बाद रिकवरी तेज होती है, दर्द कम होता है और पेशेंट के लिए यह ज़्यादा फ्रेंडली होता है। तो robotic surgery के द्वारा फूड पाइप के cancer को निकाला जाना यह एक नया डेवलपमेंट है जिससे रोगियों को फायदा होता है। कुल मैसेज ये है कि इसको हम जितनी जल्दी पकड़ लेंगे इसका क्योर उतना ही ज़्यादा संभव है। और अगर यह cancer अपने फूड पाइप से बाकी बॉडी में फैल जाता है, जिसको हम स्टेज फोर कहते हैं, तो फिर क्योर नहीं संभव होता। इसलिए अर्ली स्टेज में पकड़ना क्योर करने के लिए हमारा बेस्ट चांस है और robotic surgery इसको ट्रीट करने का एक बहुत ही सफल तरीका है। नमस्कार।